Accounting No Problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT Teleprime के इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे Teleprime ने Stock Items को Alter कैसे करते हैं, साथ ही बताएंगे कि किसी Stock Item को Delete कैसे करते हैं इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको Single Stock Item तथा Multiple Stock Items बनाना सिखाया था इस वीडियो को प्रारंप करने से पहले एक महतपून बात बता दें कि जिस तरह हमने आपको Legers को Alter और Delete करना बताया था, पिल्कुल वही प्रोसेस Stock Items के लिए भी है फिर भी हम आपको Short में इसे समझा देते हैं अभी हम Gateway of Tally पर हैं Master's Heading के अंतर का दिखाई दे रहे है Alter के लिए A प्रेस करें यहां से Stock Item सेलेक्ट करें देखें, लिस्ट आफ स्टॉक आइटम्स आ रही है जिस स्टॉक आइटम में कुछ चिंजिस करना हैं, उसे सिलेक्ट करें यह देखें, Stock Item Alteration स्क्रीन आ गई है आप जो भी चिंजिस करना चाहें, जैसे नाम, ग्रुप, युनिट, ओपनिंग बैलेंस तो यहां से कर सकते हैं पस एक बात का ध्यान रखें, जिन Stock Item में आपने Transactions कर लिये होंगे, उनकी युनिट्स चेंज नहीं कर सकते हैं यदे आप किसी Stock Item को डिलीट करना चाहते हैं याने स्थाई रूप से हटाना चाहते हैं तो इसी Stock Item Alteration स्क्रीन पर Alter और D एक साथ प्रेस करें ऐसा करते ही डिलीट की छोटी विंडो आएगी, यहां पर एक बात ध्यान रखें, जिस Stock Items को लेकर आप कोई Transactions कर चुके होंगे, वो डिलीट नहीं होगा यानि Alter और D प्रेस करने पर भी डिलीट की छोटी विंडो नहीं आएगी यदि आप इस Stock Item को डिलीट करना चाहते हैं तो Enter प्रेस करके उसे डिलीट कर सकते हैं, हम ऐसा नहीं चाहते इसलिए N प्रेस कर रही हैं अब देखते हैं कि Chart of Accounts की साहता से आप एक साथ कई Stock Items में कैसे Alteration कर सकते हैं उसके लिए आपको Chart of Accounts में जाना होगा यहां Stock Items सेलेक्ट करें अब Alter और H प्रेस करें List of Multimasters में Multi Alter सेलेक्ट करें यह देखे, List of Stock Groups आ रही है यहां पर आप दो तरह से Alteration कर सकते हैं पहला, यदि आप किसी एक Stock Group में बने Stock Items में Alteration करना चाहते हैं तो उस Stock Group को सेलेक्ट करें देखे, हमने जो Stock Group सेलेक्ट किया था उसमें जतने भी Stock Items बने हैं वो और उनकी डिटेल्स दिखाई पड़ रही है यहां से आप ज़स्भी Stock Items में जो भी चेंजिस करना चाहें कर सकते हैं Escape Key से हम वापस List of Stock Groups पर आ गए हैं आई अब देखते हैं दूसरा तरीका इससे आप किसी भी Stock Group में बने Stock Items में Orderation कर सकते हैं उसके लिए आपको All Items सेलेक्ट करना होगा देखे ऐसा करते ही हमारी Company में बने सभी Stock Items वो जिस Group में बने हैं उनके नाम और हमने Stock Items बनाते समय जो भी Details दी थी वो दिखाई पड़ रही हैं यदि आप इनमें कुछ भी चेंजिस करना चाहें तो कर सकते हैं एक बार आपको फिर याद इला दें यदि आप Tally में कहीं भी कुछ भी काम कर रहे हैं और उस दौरान आप Master में कुछ भी Alteration करना चाहते हैं तो आप अपने काम को बंद किये बिना ही Go To पर जाएं यह Options आपको यहां भी मिलेंगे और आप इनकी सहायता से Alteration कर सकते हैं अभी हमने कुछ वीडियो में क्रमशा, Stock Groups, Units और Stock Items को Create करना उनमें Alteration करना और उन्हें Delete कैसे करते हैं यह बताया इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Purchase Voucher और Sales Vouchers क्या हैं और उनमें Transactions कैसे Record किये जाते हैं